First Byte की खबरें लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएँ। इस खबर के प्रायोजक है जैना ज्वेलर्स आबूलेन मेरठ।
निजी चिकित्सकों की संस्था आईएमए से वार्ता के बाद भी कोई सकारात्मक कदम न उठाए जाने से wholesaler and retailer chemist association खासी आहत है। केमिस्ट नेतृत्व ने आज साफ कहा कि चिकित्सकों ने अपने संस्थानों पर इस आशय के बोर्ड नहीं लगाए कि यह दवा बाहरी मेडिकल स्टोरों पर भी उपलब्ध है तो वह प्रलोभन में फंसे चिकित्सकों की पोल खोल कर रख देंगे। ऐसे चिकित्सकों के नाम समेत इस बात का भी खुलासा अमुक चिकित्सक किस किस दवा कंपनी से दवा लेकर मरीजों के हितों पर किस तरह डाके डाल रहे हैं, इस बात का भी खुलासा कर दिया जाएगा। एसोसिएशन ने यह भी कहा कि चिकित्सक दवाई को केवल निजी मेडिकल स्टोर से बेचने के कार्य को बंद कर डॉक्टरी के पवित्र पेशे पर अपना फोकस करें। वह मरीज के लिए भगवान होने के दर्जे को बचाए रखें, वरना पोल खुलवाने के लिए तैयार रहें। आज इस मुद्दे पर wholesaler एवं रिटेलर केमिस्ट एसोसिएशन के संरक्षक गोपाल अग्रवाल व अन्य पदाधिकारियों ने First Byte.tv से यह कहा।
जो वर्तमान में दवाओं की कीमतों को कम करने के लिए आंदोलन चल रहा है, हमारा आंदोलन विशुद्ध रूप से दवाओं की कीमतों को लेकर और उनकी उपलब्धता को लेकर है। आजकल के माहौल में कई बार दोनों चीज़ें आपस में मिल रही हैं, जो आंदोलन कचहरी में चल रहा है और जो आंदोलन जनता चला रही है, इसमें कहीं आपस में तालमेल या कोई समानता सी है। मैं उस पर टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा। मैं सीधी बात कहूँगा कि हमारा आंदोलन दो वर्षों से चल रहा है और दवाओं की कीमत कम करने की मांग सरकार से भी कर रहे हैं और जनता को इस बारे में हम जागरूक भी कर रहे हैं। अब वर्तमान पे आते हैं। हमने आईएमए में के डॉक्टरों के बुलावे पे हमारे दवा विक्रेताओं के प्रतिनिधि आईएमए हॉल गए थे, बातचीत की थी और सारे मुद्दों पर बातचीत हुई है, सब जग जाहिर हैं क्या क्या बातचीत हुई है, दवाओं के प्रलोभन के बारे में बातचीत हुई है और हमने एक बात उनके सामने रखी थी। हमारी मांग बहुत छोटी है कि डॉक्टर अपने क्लिनिक पर जो मेडिकल स्टोर खोले हुए हैं और जो नर्सिंग होम अपने मेडिकल स्टोर खोले हुए हैं, वहाँ पर एक छोटा सा बोर्ड लगा दें कि यहाँ जो दवाइयाँ लिखी जा रही हैं ये बाहर भी उपलब्ध हैं और मरीज बाध्य नहीं है दवाएँ हमारे स्टोर से ख़रीदने के लिए। डॉक्टर लिखे हैं वहाँ पे कि यहाँ स्टोर से ख़रीदने के लिए बाध्य नहीं है, वो चाहे तो बाज़ार से कहीं से भी दवा खरीद ले। इतनी छोटी सी बात है, परंतु आईएमए ने वायदा किया था, वो ऑनर नहीं किया। हम आईएमए को आज स्पष्ट चेतावनी दे रहे हैं। आईएमए का मतलब सभी डॉक्टरों से नहीं होता, आईएमए एसोसिएशन है, उसके माध्यम से उन डॉक्टरों को जो ये कृत्य में संलग्न है कि या तो वो बोर्ड लगाएँ और नहीं तो दवा विक्रेता संगठन के लोग और आम जनता उन बातों को जग ज़ाहिर कर देगी, पर्दाफाश कर देगी कि कौन सी कंपनी किस किस डॉक्टर को क्या क्या प्रलोभन दे रही है। आज की बात इतनी छोटी सी बात है और मैं समझता हूँ कि डॉक्टर सचेत हो जाएँगे और दवा कंपनियों के साथ में, दवा कंपनियों को भी साथ में कह रहे हैं कि वो अगर अपने भ्रष्टाचार को बंद कर दें तो नीचे का भ्रष्टाचार अपने आप ही समाप्त हो जाएगा। ये भ्रष्टाचार हमने परसों जो पर्चा बांटा था उसमें पूरा भ्रष्टाचार का पचास सालों के सफ़र की बात की थी कि किस तरीके से दवा कंपनियों ने प्रलोभन देना शुरू किया और आज वो स्थिति बिगड़ते बिगड़ते यहाँ तक आ गई कि डीलर बनाने वाले का कमीशन कम है और डॉक्टर का कमीशन ज़्यादा हो गया है। मैं फिर स्पष्ट कर दूं कि डॉक्टर का मतलब सभी डॉक्टर नहीं होते हैं, जो इस खेल में संलग्न हैं उनसे तात्पर्य है हमारा। मुझे उम्मीद है कि शीघ्र ही आईएमए अपने सभी मेंबरों को निर्देश देंगे कि अपने यहाँ एक ऐसा बोर्ड लगाएं जहां जब मेडिकल स्टोर हैं की दवाएं बाहर जनता के लिए उपलब्ध हैं और बाध्य नहीं है कोई उनके स्टोर से माल खरीदने के।
तो अपनी इस चेतावनी के मद्देनज़र आप उन चिकित्सकों की लिस्ट जारी करेंगे जो कंपनियों से सीधे लालच से जुड़ी हुई हैं, प्रलोभन कमा रही हैं।
हमारा उद्देश्य बहुत स्पष्ट है, हमें बीमारी ख़त्म करनी है, बीमार को मारना नहीं है। हम चाहते हैं कि डॉक्टर का जो प्रोफेशन है, पवित्र प्रोफेशन है, अपनी जगह बरकरार रहे। उस प्रोफेशन से जो भ्रष्टाचार है उसको निकालना चाहते हैं, वही बीमारी है।
आपकी इस चेतावनी में कहीं ना कहीं कुछ ब्लैकमेलिंग जैसा तो शब्द नहीं यूज हो रहा है कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो हम ऐसा कर देंगे।
अब ब्लैकमेलिंग की परिभाषा क्या है तो किसी भी डिक्शनरी में आप देखेंगे तो ब्लैकमेलिंग वहाँ होती है जहाँ चेतावनी देने वाला अपने निजी स्वार्थ के लिए कुछ मांगता है। मैंने अपने निजी स्वार्थ के लिए, किसी दवा वाले के स्वार्थ के लिए, किसी आम व्यक्ति के लिए नहीं, मैं आम रोगियों के लिए, आम जन के लिए, गरीब जनता के लिए मांग कर रहा हूँ कि दवाओं की कीमत कम हो। और दवाओं की कीमत कम होती है तो मुझे इसमें क्या है, तो मुझे तो उतना ही हित है एक, एक आम रोगी को होगा। दवा सस्ती मिलेगी तो मेरे परिवार को भी। इससे ज़्यादा ब्लैकमेलिंग वाली बात तो यहाँ कहीं उठती ही नहीं है। ब्लैकमेलिंग साफ जब हम सौदा करें, मैं सौदा नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल दवाओं की कीमत कम करने की मांग कर रहा हूँ। और वो दवाएं जो डॉक्टर लिखते हैं वो सभी जगह खुले मार्केट से मिले। इसमें ब्लैकमेलिंग की कहीं दूर दूर तक बदबू नहीं है, बल्कि हमारे आंदोलन में तो खुशबू है जनहित की।
इस सूची को जारी करने की कोई समय अवधि रखी गई है?
हम उम्मीद कर रहे हैं कि एक हफ्ते के अंदर डॉक्टर संभल जाएंगे, वरना हमारा फिर आंदोलन और तेज़ी के साथ चलेगा।
हमारा जो ये आंदोलन चल रहा है, इस आंदोलन के पीछे दो वजह है। एक वजह तो सबसे बड़ी ये है कि जिस व्यापार को आप कर रहे हैं उस व्यापार को गरिमा को समझें और उसकी उसको समझें कि उसका कितना सेंसिटिव ये व्यापार है। तो इस व्यापार की वजह यह है कि जब से ये व्यापार में ये कुरीतियाँ घुसी हैं कि कंपनियों ने इस आइटम को कैद करके बिक्री करनी शुरू कर दी है और मरीजों का शोषण होना शुरू किया है और उसमें डॉक्टर इन्वॉल्व हो गए, ट्रेड को बदनामी मिली है और हमारे ट्रेड की छवि खराब हुई है। हम उस छवि को, हम उस छवि को मद्देनजर रखते हुए हमने ये तय किया है कि व्यापार में भले ही हमें नुकसान हो बशर्ते मगर हम व्यापारी सब एकजुट होकर के इस छवि को भी सुधारेंगे और डॉक्टर को जिसको भगवान का रूप दिया जाता था उसकी छवि को भी सुधारेंगे, चाहे हमें किसी हद तक भी और आंदोलन चाहे सड़क पर लड़ना पड़े चाहे धरने प्रदर्शन करने पड़े, निश्चित रूप से हम इस व्यापार की उतनी शुद्धता लाएंगे और डॉक्टर के उस परमात्मा का जो मान स्वरूप दिया गया था उसको भी उसी ला कर छोड़ेंगे, जिससे कि भगवान का रूप डॉक्टर माने, ये कमीशन खोरी का धंधा बंद करा कर छोड़ेंगे। देखिए, जो इसकी मूल जड़ है वो ब्रांड नाम ऐसे बनवाए जा रहे हैं अब जो डॉक्टरी क्लिनिक के बाहर वो मिलते ही नहीं है। उसकी वजह ये जो आसपास के ज़िलों में कंपनियां लगी हुई हैं, यूनिट हैं, उसमें प्रदेशों में, ये इसकी जड़ है। क्योंकि ये कोई भी चला जाओ वहाँ, वो अपना नया ब्रांड बना करके उपलब्धता करा देते हैं और डॉक्टर उसको अपने अनाप शनाप रेट डलवा करके अपने ही उस व्यापार को कर रहे हैं और वो कैद करके जनता का सीधा शोषण कर रहे हैं। इसे हम हरगिज़ भी बर्दाश्त नहीं करेंगे।
दवाएं जो हैं पहले पूरे बाज़ार में खुले रूप से मिलती थी, पेशेंट स्वतंत्र होता था, वो कहीं से भी दवाई ले, तो उसमें एक मूल भावना ये रहती थी कि सबका रोजगार उससे जुड़ा रहता था। एक नर्सिंग होम के सामने चार दुकानें, पांच दुकानें, तो पांच परिवार, पांच परिवार का मतलब है बीस, पच्चीस, तीस लोगों का रोजगार और रोजी रोटी उससे जुड़ी रहती थी। जब जब चीज़ें सेंट्रलाइज हो जाएंगी, एक जगह व्यवस्थित हो जाएंगी, तो उसमें भ्रष्टाचार व्याप्त हो जाता है। दवाओं को क्लिनिक से बाहर निकाल करके उन्हें कैद नहीं रखना है, उन्हें सब जगह फैलाना है। इसमें समर्पण की भावना दवाई का जो विक्रेता है और डॉक्टर है, दोनों में होनी चाहिए। हमने अपना समर्पण बरकरार रखा है, लेकिन उधर से बेवफाई की शुरुआत हो गई है। तो हम निश्चित रूप से डॉक्टर से कहना चाहते हैं, इसमें बुराई कुछ नहीं, आप समझदार हैं, सबसे हाई क्लास हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, तो उसको क्यों कैद करना चाहते हैं? आप क्लिनिक पे बोर्ड लगाइए, अपने मरीज को समझाइए, अपने अटेंडेंट से कहिए कि कहीं भी दवाई लें, निश्चित रूप से आपकी भी प्रतिष्ठा और इसमें बढ़ेगी। ऐसा करने से कि आप उसको कैद कर लेंगे, दवाई आपके पास ही रहेंगी, आप दवा कंपनी से दवाई खरीद लेंगे तो हमारा रोज़गार निश्चित रूप से ख़त्म हो जाएगा। और जब आदमी का रोज़गार ख़त्म हो जाता है, जब उसके बच्चे और या परिवार परेशानी में आते हैं, निश्चित रूप से उसे सड़कों पे आना पड़ता है। तो हम लिहाजा सब लोगों से कहना चाहते हैं, आईएमए के माध्यम से भी सभी डॉक्टर से कहना चाहते हैं कि एक बोर्ड लगाने में आपको कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। इसकी शुरुआत आज ही करें और हमें सहयोग करें तो हमारा दो कदम बढ़ के हम आपको सहयोग करेंगे।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए First Byte.tv. नमस्कार।